बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 185 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 185 है यूजिंग नेम्ड पाइप्स। प्रीवियसली हमने देखा था कि नेम्ड पाइप्स के हमारे पास कई एडवांटेजेस हैं as compare to anonymous pipes. अब हम देखेंगे अगर नेम्ड पाइप्स को आपने यूज़ करना है तो कैसे यूज़ करेंगे। ऑफ कोर्स विंडोज़ के अंदर कोई भी इस तरह का स्ट्रक्चर हमने यूज़ करना होता है तो हम एपीआईज़ का इस्तेमाल करते हैं। तो नेम्ड पाइप्स को क्रिएट करने के लिए जो एपीआई हमारे पास अवेलेबल है that is create name pipe. Create name pipe की मदद से आप एक पाइप को क्रिएट कर सकते हैं। ये एपीआई जो है उसका एक हैंडल रिटर्न करेगी, आप उस हैंडल की मदद से फिर उस पाइप को एक्सेस कर सकेंगे। फिर जो क्रिएट नेम पाइप का फंक्शन है, इस फंक्शन के अंदर आप उसके मैक्सिमम इंस्टेंसेस भी डिफ़ाइन कर सकते हैं कि जी उस नेम पाइप के कितने इंस्टेंसेस होंगे। जिस तरह से क्लाइंट सर्वर मॉडल होता है तो आप देखते हैं सर्टन सर्वर्स के अंदर क्लाइंट्स की एक लिमिट होती है कि जी थर्टी क्लाइंट्स एक वक्त में सिर्फ उसके साथ कनेक्ट हो सकते हैं। तो इस तरह से आप एक लिमिट भी स्पेसिफाई कर सकते हैं कि कितनी नेम्ड पाइप्स जो हैं एक वक्त में उसके कितने इंस्टेंसेस जो हैं वो क्रिएट किए जा सकते हैं। उससे ज़्यादा इंस्टेंसेस नहीं क्रिएट होंगे और चुनाचे उससे ज़्यादा क्लाइंट्स जो हैं वो भी उसके साथ अटैच नहीं होंगे। जो आमतौर पे जो प्रोसेस पाइप को क्रिएट कर रहा है उसको हम कंसिडर करेंगे कि एज सर्वर प्रोसेस, और दूसरे प्रोसेसेस जो पाइप के साथ कनेक्ट कर रहे हैं वो आपके क्लाइंट प्रोसेसेस हैं। आम तौर पे ये पाइप के साथ कैसे कनेक्ट करेंगे, ये पाइप को ओपन कर सकते हैं using simple create file function. इस डायग्राम के अंदर हम इस प्रोसेस को जो है वो मज़ीद एलेबोरेट तरीके से अंडरस्टैंड कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ी सी जो कन्फ्यूजन है वो ये है कि मल्टीपल इंस्टेंसेस ऑफ पाइप्स का क्या मतलब है। मल्टीपल इंस्टेंसेस ऑफ पाइप का मतलब ये है कि पाइप का नाम एक ही होगा लेकिन उसके इंस्टेंसेस डिफरेंट होंगे और हर इंस्टेंस जो है वो एक डिफरेंट कह लें कि प्रोसेस के साथ कॉरस्पॉन्ड कर रहा होगा। अब फॉर एग्ज़ाम्पल आप जिस तरह यहाँ पे सर्वर को देख रहे हैं, इस सर्वर प्रोसेस के अंदर क्या हो रहा है कि सर्वर प्रोसेस एक लूप के अंदर पाइप को क्रिएट करता, क्रिएट नेम पाइप, ठीक है, एक नेम्ड पाइप उसने क्रिएट की और उसका हैंडल इसके अंदर उसने प्लेस कर दिया। इसके बाद फिर कॉरस्पॉन्डिंग वो एक थ्रेड भी क्रिएट कर रहा है, वो एक थ्रेड क्रिएट कर रहा है जो बेसिकली उस नेम्ड पाइप की का के क्लाइंट के तौर पे एक्ट करेगा। जब भी वो एक नेम्ड पाइप क्रिएट कर रहा है या उसका एक इंस्टेंस क्रिएट कर रहा है तो साथ ही साथ उसका एक वो थ्रेड भी क्रिएट कर रहा है। इस एग्जांपल के अंदर आप देख सकते हैं कि आपके पास n minus n total n clients हैं, एन थ्रेड्स हैं, ज़ीरो से लेके एन माइनस वन तक। तो यहाँ पे आपके पास जो लूप चला है वो भी ज़ीरो से लेके एन माइनस वन तक आपके पास लूप चला है और हर आइट्रेशन में आपने एक थ्रेड क्रिएट किया और एक पाइप का इंस्टेंस क्रिएट किया। तो हर थ्रेड के पास अपना पाइप का एक इंस्टेंस है। जिस तरह आप देख सकते हैं इस थ्रेड के पास ये इंस्टेंस है, इस थ्रेड के पास ये इंस्टेंस है, हर एक के पास पाइप की एक कॉपी अवेलेबल है। और फिर जब वो उसी पाइप नेम को यूज़ करता है, पाइप नेम सारों के लिए आप देख सकते हैं कॉमन है, एक ही पाइप नेम है, लेकिन उस पाइप नेम के थ्रू सारे जो थ्रेड्स हैं वो अपनी अपनी पाइप को ही एक्सेस करेंगे। आ, उसने अगर कोई रिक्वेस्ट सेंड करनी है, आ, किसी क्लाइंट ने कोई भी रिक्वेस्ट सेंड करनी है तो वो राइट फाइल कर रहा है, यानी कि पाइप के ऊपर कुछ डेटा सेंड कर रहा है। और अगर आ, उसने सर्वर का रिक्वेस्ट रिस्पांस रिसीव करना है तो उस केस में वो रीड फाइल कर रहा है, यानी कि पाइप आपकी टू डायरेक्शनल है, फुल डुप्लेक्स है, तो उसी पाइप के थ्रू वो रिस्पांस जो है उसको भी रिसीव कर रहा है, यानी कि एट ए टाइम वो सर्वर को रिक्वेस्ट भी सेंड कर रहा होगा और साथ ही साथ वो सर्वर से रिस्पांस भी रिसीव कर सकता होगा यूजिंग द सेम पाइप. और हर क्लाइंट के पास अपनी अपनी पाइप की एक इंस्टेंस अवेलेबल है। तो इस तरह से कंकरेंटली कई सारे क्लाइंट जो हैं वो एट ए टाइम अपना रिक्वेस्ट सेंड भी कर सकते हैं और जो रिस्पांस है उसको रिसीव भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे सर्वर के अंदर क्या हो रहा है, सर्वर के अंदर यही काम हो रहा है कि अंदर इसके जो भी प्रोसेसिंग हो रही है, उसने जिस तरह फॉर एग्जांपल रिस्पांस क्रिएट किया और एक रिक्वेस्ट उसने पहले रीड फाइल से उसने रिक्वेस्ट रिसीव की, उसको प्रोसेस किया, प्रोसेस करने के बाद उसने उसको रिस्पांस बनाया और रिस्पांस जो है वो वापस उसी इंस्टेंस के ऊपर उसने राइट कर दिया। तो बड़ा जो सिंपल इसके अंदर आपको मैकेनिज़्म नज़र आ रहा है वो यही है कि सर्वर जो है वो एक पाइप का इंस्टेंस क्रिएट करता है क्लाइंट से रिक्वेस्ट रिसीव करने के लिए और क्लाइंट को रिस्पांस सेंड करने के लिए, और साथ ही साथ एक वो थ्रेड भी क्रिएट कर रहा है। वो थ्रेड जो है वो बेसिकली जो भी रिक्वेस्ट आ रही है उसको प्रोसेस करने के लिए और उसको रिस्पांस सेंड करने के लिए वो थ्रेड इस्तेमाल हो रही है। तो इस तरह से टू डायरेक्शनल कम्युनिकेशन हो रही है, फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन हो रही है between server and client using named pipes.